सभी मसीही भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की। हम धन्यवाद देते हैं प्रभु का कि परमेश्वर ने हमें सुंदर समय दिया, सुंदर मौका दिया। भोर के समय में परमेश्वर की उपस्थिति में हम बैठे हैं, इस बात के लिए हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं। आइए हम परमेश्वर के वचन से कुछ बातों को सीखेंगे। वचन रोमियो 12:19 में लिखा है, हे प्रियो, तुम बदला ना लेना, वरन परमेश्वर के क्रोध को अवसर दो, क्योंकि लिखा है, बदला लेना मेरा काम है, प्रभु कहता है मैं ही बदला लूँगा। पढ़े हुए वचन के द्वारा परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। इस वचन के जरिए परमेश्वर हमसे बात करते हुए ये कहते हैं कि हे प्रियो, बदला ना लेना, क्योंकि जो काम परमेश्वर का है और जो काम हमारा परमेश्वर कर सकता है वो कोई मनुष्य नहीं कर सकता। इसलिए परमेश्वर हम सब से, आपसे और हमसे बातें करते हुए कहता है कि बदला लेना हमारा काम नहीं, वरन हमारे परमेश्वर का काम है। तो जो काम परमेश्वर का है उसको हम कैसे कर सकते हैं? जो सर्वशक्तिमान है परमेश्वर, उसके तुल्य कौन है? जिसने पूरी सृष्टि की रचना की, उसके तुल्य तो कोई नहीं है। फिर हम कौन होते हैं जो उसके कार्य को करें? इसलिए यदि हमारे जीवन में कोई विपत्ति आती है या कोई हमारे शत्रु हमें सताते हैं, सताव करते हैं हमारे जीवन में, तो हमें उनसे बदला नहीं लेना है, वरन हमें अपने विरोधियों के लिए भी परमेश्वर से प्रार्थना करना है ताकि परमेश्वर उनके जीवन में भी कार्य करे। हमें इस बात के लिए परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहिए कि परमेश्वर ने हमें चुना है, और इस बात के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करना चाहिए कि परमेश्वर और लोगों के जीवन को भी बदले। जैसे परमेश्वर ने हमें चुना, वैसे हमारे और भी भाई बहनें हैं जो परमेश्वर के नाम को भी नहीं जानते। तो इस बात के लिए हमें प्रार्थना करना चाहिए कि उन सबके जीवन बदलने पाए। और 20 में लिखा है कि परंतु यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सिर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। आमीन। इस वचन के जरिए परमेश्वर हमें बताता है कि जो हमारे द्रोही हैं, जो हमारे विरोधी हैं, वे भले ही हमें सताते हैं, लेकिन फिर भी हमें उनके लिए प्रार्थना करना है। और जब हम प्रार्थना करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि बदला लेना हमारे परमेश्वर का काम है, परमेश्वर हमारे एक एक आंसुओं का हिसाब रखता है, वो हमारे मुकदमे को लड़ता है। परमेश्वर कहता है, हे परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। परमेश्वर हमारे द्रोहियों से हमें बचाएगा। अगर हमें कोई सता रहा है तो हमें उनके लिए प्रार्थना करना है। हमें अपने बैरियों से भी प्रेम रखना है, क्योंकि परमेश्वर ने हमें प्रेम करना सिखाया है। परमेश्वर ने तो जगत से ऐसा प्रेम किया कि उन्होंने अपने इकलौते पुत्र को इस संसार में भेज दिया, और जिस क्रूस को हमें उठाना चाहिए था उसे परमेश्वर प्रभु यीशु ने अपने कंधे पर उठा लिया और अपने प्राण दे दिए, ताकि हम सब उनके द्वारा उद्धार पाएं। इसलिए हमें उस परमेश्वर के इस कुर्बानी को अपने दिल में रखना चाहिए और उनके वचन के अनुसार चलना चाहिए। जैसे परमेश्वर ने प्यार दिखाने के लिए, प्यार बांटने के लिए इस संसार में आया, वैसे हमें भी परमेश्वर के वचन के जरिए चलना है और दूसरों को भी परमेश्वर के प्रेम के बारे में बताना है। इस वचन के द्वारा परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। एक बार फिर प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह।